Hello friends, कैसे हैं आप सब। आपके सबके मन में एक सवाल रहता है कि हम NET की तैयारी कैसे करें, सिर्फ PHYCHOLOGY की नहीं सभी विषयों के लिए, कि हम अगर UGC NET qualify करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे। तो उसके लिए मैं आप सभी के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ Apna Professor एप्लीकेशन पर। मेरा नाम शिल्पा है और मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। सबसे पहले तो आप सभी के लिए एक बम्पर बेमिसाल ऑफर है कि Apna Professor एप्लीकेशन को पूरे एक साल हो चुके हैं। उसी खुशी में आप सभी के लिए स्पेशल तोहफा लेकर आए हैं। आपको सभी कोर्सेज पर 50% का डिस्काउंट मिल रहा है। इतना बड़ा डिस्काउंट अभी तक आपको कहीं पर भी नहीं मिला होगा। आज से पहले आपने कहीं नहीं देखा होगा। सभी कोर्सेज पर 50% डिस्काउंट दिया जा रहा है। अगर आप पेपर 1 करना चाहते हैं या पेपर 2 करना चाहते हैं या फिर पेपर 1 और पेपर 2 दोनों करना चाहते हैं तो आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है। दिसंबर का आप बैच लेना चाहते हैं तो सोलह सोलह सौ पचास रुपए का आपको मिल रहा है, सिक्सटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज का। अगर आप दिसंबर और जून दोनों बैचेस लेना चाहते हैं तो आपके लिए 2150 रुपए का है। ठीक है। पेपर 2 अगर आप करना चाहते हैं दिसंबर बैच के लिए तो 2500 रुपीज का आपको पड़ रहा है। बहुत ही कम कीमत है, एकदम लोवेस्ट प्राइस है। और दिसंबर और जून दोनों की आप तैयारी करना चाहते हैं तो फोर थाउजेंड, चार हजार रुपए का है ओनली। पेपर 1 और पेपर 2 दोनों कॉम्बो बैच लेना चाहते हैं तो 4500 रुपीज का है ओनली। आपको सिर्फ इतना सा ऑफर दिया जा रहा है कि आपको दोनों सबसे बेस्ट तो आपके लिए रहेगा 5500 रुपीज में आपको दिसंबर साइकिल एंड जून साइकिल दोनों की तैयारी आपको करवाई जा रही है। तो अब तक का सबसे बेस्टेस्ट ऑफर आपके लिए ये रहेगा। इसकी वैलिडिटी रहेगी आपकी जून 2025 तक। जून 2025 तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। सभी कोर्सेज पर 50% का आपको डिस्काउंट मिल रहा है। अब हम बात करते हैं कि हम हमारी Preparation कैसे करें। तो Preparation करने के लिए तीन चीजें हमारे माइंड में होनी चाहिए। सबसे पहले तो किसी भी एग्जाम को आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें उसके सिलेबस के बारे में पता होना चाहिए कि उसके सिलेबस में क्या-क्या चीजें रखी गई हैं, क्या-क्या टॉपिक्स हैं, कितनी यूनिट्स हैं, हर यूनिट को पढ़ने में कितना समय लगेगा।
सब चीजें आपके माइंड में सबसे पहले क्लियर होनी चाहिए। तो हम पहले बात करते हैं सिलेबस के ऊपर। UGC NET के अंदर जो PHYCHOLOGY पेपर है उसमें आपके पास टोटल 10 यूनिट्स दी जाती हैं। 10 यूनिट्स, हर यूनिट में एक अलग टॉपिक दिया गया है, यानी 10 यूनिट्स में आपके अलग-अलग टॉपिक्स कवर होते हैं। यूनिट नंबर 1 से लेकर 10 तक कंप्लीट सिलेबस आपको कवर मेरे द्वारा करवाया जाता है, फुल ऑन सिलेबस आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं, UGC NET की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। उसके अलावा हमने सिलेबस पढ़ लिया है, हर एक टॉपिक को हमने देख लिया है कि अच्छा इंटेलिजेंस है, अच्छा लर्निंग भी हमें पढ़ना है, इंडियन साइकोलॉजी पढ़नी है, अच्छा हिस्ट्री भी हमको पढ़नी होती है। फिर हमने देखा अच्छा डेवलपमेंटल भी साइकोलॉजी है, ये भी हमें यहाँ पर पढ़नी है, रिसर्च भी पढ़नी है, स्टेट्स भी पढ़नी है। उसके अलावा हम देखते हैं कि एबनॉर्मल साइकोलॉजी भी हमें पढ़नी होती है, थेरेपी, डिसऑर्डर्स, सोशल साइकोलॉजी, उसके अलावा जो न्यू इमर्जिंग एरियाज है अप्लाइड साइकोलॉजी, वो भी आपको यहाँ पर पढ़नी होती है। तो ये तो हो गई सिलेबस के बारे में बात। अब दूसरा स्टेप होता है, सिलेबस तो हमने ले लिया, अब उसके नोट्स कहाँ से बनाएं? नोट्स कोई एक बुक में से तो आते नहीं है, आपको बहुत सारी बुक्स में से एक साथ नोट्स को इकट्ठा करना होता है। तो अगर आप खुद से ये सब चीजें प्रिपेयर करोगे तो आपको बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। आपका मान लीजिए जो छह महीने का सिलेबस है वो आपको एक साल डेढ़ साल में भी हो चला, वो चला जाएगा, बहुत लंबा चला जाएगा अगर आप खुद से नोट्स प्रिपेयर करते हैं तो। तो हमें क्या करना होता है, हमें जो एजुकेटर्स हैं उनकी हेल्प ले लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये क्या है, UGC NET एक एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम है। यहाँ पर आपसे एमसीक्यू टाइप में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, चार ऑप्शंस में से एक ही उत्तर है आपका सही होगा। तो जिन पर्सन्स को ज्यादा एक्सपीरियंस है, ज्यादा नॉलेज है, उनसे आप अपनी तैयारी में हेल्प ले सकते हैं। तो दूसरा आपका मेन काम क्या है, नोट्स को कलेक्ट करना। नोट्स को कैसे बनाना होता है, कैसे प्रिपेयर करना चाहिए, ये सब बातें मैं आपको डेली क्लासेस में बताती रहती हूँ। कौन सी चीज आपके लिए इम्पोर्टेंट है, कहाँ से प्रश्न बनेगा, ये सब नॉलेज होती है एजुकेटर को, तो आप उनकी सहायता ले सकते हैं। और अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं।
थर्ड नंबर पे है एनालाइज ओल्ड पेपर्स। अभी तक जितने भी पेपर्स हुए हैं उनको एनालाइज भी आपको करना है। तीन चीजें आपको यहाँ पर करनी होती है, पहले सिलेबस पढ़ना है, फिर नोट्स को प्रिपेयर करना है, फिर एनालाइज ओल्ड पेपर्स। वो पुराने जितने भी प्रश्न आए हैं, जितने भी पेपर्स हुए हैं, उन सब की स्टडी आपको करनी है। उनमें से आपको ये देखना है कि इस टॉपिक पर कहाँ से प्रश्न आया है। तो ओवरऑल आपको सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी को करना होता है। तो जब आप नोट्स प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो बहुत ज्यादा लेंदी नोट्स हमें नहीं बनाने होते, टू द पॉइंट हमें नोट्स बनाने होते हैं। एक बुक में से नोट्स नहीं बनते हैं, हर यूनिट के लिए अलग-अलग बुक्स हमको पढ़नी होती है और उन बुक्स में से भी जो मेन चीजें हैं उन्हीं को हमें कलेक्ट करना होता है और एक जगह पर सारी चीजें हमें इकट्ठा करनी होती है। इसीलिए आप सभी के लिए एक स्पेशल ऑफर है, आप चाहें जितना लाभ उठा सकते हैं। 50% off is the biggest amount ever. ठीक है दोस्तों, अब मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक को लेकर। जो भी आपकी समस्याएं हैं आपको नीचे कमेंट में आप मुझे भेज सकते हैं। Thank you so much to all of you. Bye bye and take care.